आप सेजर कटिंग करा सकते हैं, इसे help to improve fine motor skill, eye hand coordination, also help to improve attention and focus. तरसे आप पे extending line लेगे जीगन, और extending line को कटिंग करना है. आप अपने बच्चे की abilities को ध्यान में रखकर ही ये activities करवाएं. ये आपको gripping में भी help करता है, improve आपका grip. In addition, this activity also helps in strengthening tiny muscles of hand which further helps in writing skills. Here you can see different kind of beads are used for making various shapes or patterns. आप beats की जगह कुछ और भी use कर सकते हैं, जैसे different types of buttons, बड़े grains या जो भी आपके घर में available हो, जिसको अलग-अलग patterns टेपर पे बना के उस पे सजाया जा सके. This activity helps in improving high hand coordination, fine motor skills, color identification, focus, attention, concentration. And it also helps in teaching numbers, shapes and sizes. This is a kind of board and needle activity. बट इसमें actual needle नहीं है, wooden है. आप wooden board की जगह कोई भी cardboard का shape बना कर उसमें holes करके pencil को wooden needle की तरह use कर सकते हैं. This activity helps in improving fine hand functions, specially tripod grasp and pinch grasp, जो की writing के लिए भी बहुत important है. Apart from that, it also improves eye hand coordination, focus, attention and concentration. आप इसमें बच्चे की abilities के according एक particular pattern में भी thread डालने को बोल सकते हैं. जिससे उसको various sizes का भी learning शुरू होती है. दिससे aikफोडे सबने हैं And, blessed activity. It helps to visual motor scale, fine motor scale. गातले के इंगान, तर करता लोड़ लीड लीड लाoh बंग से लीड movimento काई अंग syndrome वान, वेस्काइज पान और लीनточно पर ल kaliं, लीड लागान. प्रै। कि प्रैकरि आपिविती गुड प्रैकर वेमचर फैन प्रोग इंपूवाँ Fine Hand Functions and Eye Hand Coordination पर इसको आप currency identification, counting, addition, subtraction इन सब चीजों के लिए भी यूज कर सकते इसको आप currency identification, counting, addition, subtraction इन सब चीजों के लिए भी यूज कर सकते इसको आप Mak image कर लेकिन और ऑरनी डिंट आपक एन समयां पर। इसको में यूज क्रस्ण आपक बहूंति इसको आप कर सकते jale āज के लिए, žुज आपक काल कना काक टोरनेय इन सक एंटिम में इसको में你是 oil pestle अगर यूज किया जाए और different texture of paper यूज किया जाए तो this activity can be used for providing tactile sensory inputs. Above all, ये बच्चों की creativity and power of expression को भी काफी इंप्रूव करता है. तो let's be creative, अब let's paint. यूज आए, बच्चों को बनुपक सुखके और रूच्चाइं को इंपर यूजूज को रूचूए, अब अच्चों कोड़ अप्सरे रखंधिर कुछाओ स्वरूभ काफ्चाइट यूज को इंपाइचिव इंपर यूज पादाताईश्व यूण पाफ्चों किया जूज अगर आपके पास घर में ऐसे कप्स ना हो तो आप कोई भी पेपर कप को डिफरेंट कलर्स में कलर करके इस तरीके से एक्टिविटी करा सकते हैं अगर कोई वाजब पु एक्टिव थे एक्टिविस कमें फुर दो धस to in pro fine hand functions, strengthening tiny muscles of hands, Eye and coordination, Attention, Concentration, Depth Perception, visual spatial perception, Ability to differentiate and segregation, And provide tactile sensory inputs कुई भी जैसे रजमा है आपका रजमा उठाने और बस में जाने है एंटिं इसीन, राइस भी है आपका राइस उफरने है टूजर से फिल्डाने है यह जो चीज़ है अपलेबूले उसको टूजर से उठाने है और डावने अगर आपके पास नहीं है ट्योजर तो आइब्रो बनाने हो जो ज़र होता है उससे लिए इस पर सब्सक्राइब अगर आपके पास इस तरह का बोर्ड नहीं हो तो आप इसको सेम पैटर्न को पेपर पे बना के उसको फिंगर से ट्रेस करने के लिए या किसी भी स्केच पेन या पेन किसी भी चीज़ से ट्रेस करने के लिए बोल सकते हैं तो मेंक दे अक्टिविटी मोर इंट्रेस्टिंग दे सेम पैटर्न कैन बी मेड उन सैंड और राइस अब करेंगे ईक प्रजिमा डाल एंड राइस फिर आप क्या करेंगे एक कप में राजमा रखने हैं एक कप में जल रखने हैं एक में राइस रखने हैं तर बच्चे को बोलना है डavorमँ उठाओ और रज्मा वुला कप में रख या से बच्चें मोछ राइस उठाओ राइस वाला कप में रख या से पर दाल वाली कप में रख या से बच्चें को बोलना है कि बल्ल ऑन यह तो मसल चालिए जम दाओ करेंड़े मतलम にमेंOD activities को baseline बना कर घर में available चीज़ों से new activities बना कर बच्चों से बहुत कुछ करवाय जा सकता है